हेलो स्टुजेंट्स मैं अपने यूट्यू चैनल यूट्यू आपका स्वागत करता हूं आज हम पढ़ेंगे सिंप्लिफिकेशन आप देसिमल नंबर्स ओके तो यहां पर मैंने एक जांपल लिया हुआ है तो जब हमारे कई सारे साइंस एक साथ होते हैं तो महां पर क्या कर यहां पर यह दोनों हमारे नंबर क्या है एडिशन में हैं और यह हमारा सब्स्ट्रेक्शन पहले हम एड करेंगे ठीक है आइड करने के लिए हम जो है नार्मली आपके अभी सीख रहा है इसको नार्मली आपके डारेट ना करके हम क्या करेंगे 3.46 और 12.8 है तो इसको आडिशन आ गया अब इसमें से हम इसको माइनस कर देएंगे तो क्या हो जाएगा 16 मेनस 0.26 माइन sa9.23 पौइंट के नीचे यह एकूंट रहना चाहिए mix कर देंगे 63 माइनस किया थी आ गया współ Mानस किया जीरो 0.16 से 9 मानस करते हैं तो क्या आ गया हमारा 7 आ गया तो 7 यह हमारा आंसर आ गया अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो यह हमारा 7.03 ओके चलिए दूसरा देखते हैं सिंप्लिफिकेशन करते हैं दूसरा सिंप्लिफिकेशन एक माइनस 0.35 माइनस 2.009 तो बहुत में हमारा स्ब्स्ट्रेक्शन तो पहले पर एट से इसको सब्स्ट्रेक करते हैं एट पॉइंट के दो टो डेशिमन है तो जीरो कर लेंगे इसमें तीन अगर त्री कर लेंगे तो ने 자 Kung जीरो कॉइंट 3 फाइब गृत कर लेंगे माइनस कर लÃते हैं इसमें के ना इससे को मायनस इस प्रकार से हम इसको क्या कर देंगे सिंप्लिफाइब कर देंगे चलिए अगे लाग जाम पर देखते हैं कि सी नंबर 65.4 माइनस इन ब्रैकेट 42.7 माइनस 11.86 ठीक है अब यहां पर साइन के साढस साथ क्या ब्रैकेट सर्फ करेंगे तो में क्या करेंगे 4 VP 7.7 में 11.86 माइनस करेंगे तो मैनस करेंगे इसको करेंगे को देखाव 16 माइनस कैसा की CC 88 माइनस कि इえー और यहां पर प्लेंस किया तो 31.84 अब इसवे शाव करेंगे तो 65 में से minus कर देंगे तो 65.4 गॉंच 30 फाइन के आट फोर यहां पर यह करें लाई के बना लेंगे ईहरो बढ़ा कर अब आधिसमें से इसको minus करेंगे क्योंको इसको जो आएगा उसको इससे 3-2 करना था तो यहाँ पर 4 तो 4-6 बचाओ एसद यहाँ सो नो भी आ टिकर करने पर 33.6 थीए है तो इस प्रकार से हमारी केस्ल हो गया इसे और एक और एक्जम्पल देखते हैं सिंप्लिफिकेशन का 21 माइनस 9.64 इन ब्रैकेट माइनस इन ब्रैकेट 1.7 प्लस 5.755 इसमे ब्रैकेट आ गया सब ब्रैकेट सॉल्व करेंगे चलिए तो 1.7 3 decimal है 3 decimal बना लिया इसको हमने और इसमें आपका 5.755 एड कर गया ठीक है तो यह हमारा क्या हो गया आपका एड करने पर हो गया 0,5 5,05 5 ठीक है अब 7,7 14 कह रिया है 1 अब 5,1,67 हो गया ठीक है 7.445 आ गया यानि हम इसकी जगा कहने सकते है माइनस 7.45 5 लिग दिया ठीक है बहां कि हम वो ऐसे कहरी कर लेते हैं तो यह हमारा क्या होग है 21 माइनस 9.64 अब पहले 21 से इसको माइनस कर देते हैं तो 21 से 21.2 decimal लगा दिया 9.64 माइनस कर दिया 10 में से 4 माइनस कर दिया 6 9 में से 6 माइनस कर दिया 3 यहाँ पर 20 29 माइनस कर लेवन आ गया तो 11 माइनस अब क्या होगा 7.455 इसमें से फिर माइनस कर देते हैं 7.455 माइनस कर देते हैं लाइक देसे में बनाकर इसको माइनस कर रहा हूं है सब्सक्राइब कर सकते हैं उम्मीद है आपको सभी समझ में आ रहे होंगे चलिए अब निक्स आते हैं कुछ वर्ड प्राब्लम करते हैं अगर आते हैं डेसिमर के उसको कैसे स्वाल किया जाता है एक्जामपल है मुकुल बॉट केक रूपीज मुकुल नाम कोई लड़का है मुकुल बाट केक उसने चलिए प्रोपीज थज्री पॉइंट एक सेबर और उसने क्या ख़ईदा चापलेट के लड़क ऊपीज तो पॉइंट एट सेबर और उसने जो है दस रुपए दुकंदार पेंदी ए ना चलिए चलिए छोकलेट लिया आख दस रुपए उसने दिया बताए उसको पास कितने पैस से आपस करेगा तो क्या होगा इसने पेड़ की किया वी पैड़ क्यों सब्सक्राइब कर देना तो ह सको न्यूंस करें तो क्या थे तो ही शीघ्र करते है विल tiden 10 minus 3.87 plus 2.67 चलिए तो इसको करते हैं तो 3.87 plus 2.67 इन दोनों को add कर दिया हूं हमने 10-6.54 आ गया अब इसको 10 से माइनस कर देंगे 10-0.00 तो इससे माइनस कर देंगे 54 माइनस करने पर क्या एक हमारा यहां पर आ गया 9-6 माइनस कर देंगे तो यह मैंने रफ पर किया था आपको समझाने के लिए इसको हमें रेज कर देंगे बस यतना ही सॉल्व कर लेंगे ठीक है चलिए नेक्स भी देखते हैं वर्ड प्राब्लम और बेकर और बेकर हैज रुपीज 40 चालिज रुपाए है उसके पास ही बाई बाई बटर फ्लोर एक्वाल टू रुपीज 14.50 और बाई बटर एक्वाल टू रुपीज 12.86 और हमेंवाल लेटर हैं उसके पास उसने इसको खरीद और उसको करेगे पहले हम इंदोनों को ऐड़ करके इससे क्या करतें गेंगे साथ क्सम्राइग किया है तो मनी लेटर मनी एक्वाल टू लेफ्ट मनी एक्वल टू 40 माइनस 14.50 प्लस 12.86 अब इसको सॉल्व करके इन दोनों को एड़ करके सब्स्ट्रेक कर दें कि हमारा आंसर आ जाएगा ठीक है तो इन दोनों को एड़ करने पर 40 माइनस इन दोनों को आप रहा हमें अब इसको माइनस कर देंगे 40 मिस माइनस करेंगे तो क्या बच दे रहा इन दो इन दो 12.64 रुपाई उसके पास क्या बचेगा रुपीच 12.64 तो इस प्रकार से हम कुष्चन को सॉल्व पलेंगे चला नेक्ट कुष्चन देखते हैं थिकनेस आफ लार्ज ब्रिक एक वाल टू थ्री सेंटी मीटर अब थिकनेस आफ इसमाल ब्रिक एक वाल टू यह क्या है आपका उससे लिस्देन है जो है 1.908 सेंटी मीटर जो है क्या है लिस्देन है उससे थिकनेस इसकी तो लिस्देन है उसको लिस्द कर देंगे तो 3 माइनस 1.908 माइनस कर रहेंगे चलिए रफवर कर लेते हैं 3 से 3.000 में से 1.908 को माइनस कर लेते हैं माइनस किया 0 से 8 गया तो आपको बचा 2 यहां 9 में से 0 गया 9 यहां पर 9 में से 9 गया 0 और 1 2 से 1 माइनस कर वह है तो हमारा आ गया 1.092092 सेंटी मीटर तो जो दूसरा इसमाल देख है वो इसकी थिकनेस कितनी है वन पॉइंट जीरो नाइन टू सेंटी मीटर है ठीक है अब क्या कर रहा है नेक्स कुशन कह रहा है दब फांड कंबाइंड कंबाइंड थिकनेस तो कंबाइंड थिकनेस एक्वाल टू क्या करेंगे दोनों को एड़ करेंगे 3 प्लस 1.092 आड़ करने पर क्या जाएगा हमारा 4.092 सेंटी मीटर है तो इस परकार से हम कुषिन ब्राइब को भी देसी मर्केज तो इसे ही क्या करते इसे हैं समझ में आया होंगे नो दोस्तों बी सब्सक्राइब करें ता कि भ भी इसको देखें और इसको जो है वीडियो को समझे धन्वाद आपका दिन सुभआ